नमस्कार, Prabhasakshi न्यूज़ नेटवर्क पर आप सभी का स्वागत है। महाराष्ट्र की राजनीति एक बार फिर गर्मा गई है क्योंकि उच्चतम न्यायालय ने शिवसेना नाम और पार्टी का चुनाव चिन्ह धनुष और बाण राज्य के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के गुट को आवंटित करने के निर्वाचन आयोग के फैसले के खिलाफ पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे की याचिका पर 31 जुलाई को सुनवाई करने पर सोमवार को सहमति जता दी। हम आपको बता दें कि वकील अमित आनंद तिवारी ने याचिका को तत्काल सूचीबद्ध किए जाने का अनुरोध किया था, जिसके बाद प्रधान न्यायाधीश डीवाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति पीएस नरसिम्हा की पीठ ने कहा कि मामले को 31 जुलाई को सुनवाई के लिए सूचीबद्ध किया जाता है। पीठ ने वकील अमित आनंद तिवारी को शिंदे धड़े द्वारा दायर जवाब का प्रत्युत्तर देने की अनुमति देते हुए कहा, इसे 31 जुलाई के लिए सूचीबद्ध किया जाता है, हम इस पर उसी दिन सुनवाई करेंगे। हम आपको याद दिला दें कि शीर्ष अदालत ने 22 फरवरी को शिंदे से जवाब मांगा था। इस बीच शिवसेना यूबीटी के प्रमुख उद्धव ठाकरे विदर्भ के दो दिवसीय दौरे पर हैं। इस दौरान उन्होंने कहा है कि बीजेपी की एक देश एक दल योजना कभी स्वीकार नहीं की जाएगी। उन्होंने दावा किया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का करिश्मा फीका पड़ता जा रहा है। राज्य के यवतमाल जिले के दिग्रास में एक रैली को संबोधित करते हुए ठाकरे ने अजीत पवार धड़े के 9 एनसीपी विधायकों को महाराष्ट्र सरकार में शामिल किए जाने का मुद्दा उठाया और सवाल किया कि बीजेपी के दावे के अनुसार यदि सरकार के पास बहुमत है तो राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी को चुराने की जरूरत क्या थी। ठाकरे ने कहा, एक देश एक कानून समझा जा सकता है, लेकिन हम बीजेपी का एक देश एक दल योजना कभी स्वीकार नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि पिछले साल कुछ निर्दलीय विधायकों के साथ शिवसेना के 40 विधायक बीजेपी के साथ चले गए। उन्होंने सवरिया लहजे में कहा, शिवसेना के शिंदे धड़े और निर्दलियों समेत दावा किया गया कि उनकी सरकार के पास पूर्ण बहुमत है। यदि ऐसी बात है तो एनसीपी को चुराने की क्या जरूरत थी। पूर्व मुख्यमंत्री ठाकरे ने यह भी आरोप लगाया कि पुरानी सहयोगी भारतीय जनता पार्टी ठाकरे नहीं, खाली शिवसेना को चाहती है। उन्होंने दावा किया, बीजेपी अब निरर्थकों की पार्टी बन गई है। उनका इशारा हाल में महाराष्ट्र में शिवसेना बीजेपी सरकार में शरद पवार की राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नौ विधायकों के शामिल किए जाने की ओर था। ठाकरे ने कहा कि प्रधानमंत्री का करिश्मा फीका पड़ गया है, जो हाल के कर्नाटक विधानसभा चुनाव से समझ में आ गया है। ठाकरे ने कहा, मोदी ने बजरंग बली की जय का नारा जोर शोर से दिया, लेकिन बजरंग बली ने पलटकर अपनी गदा से प्रहार किया तथा बीजेपी का कर्नाटक में सफाया हो गया। उन्होंने कहा कि एक दल से कुछ नेताओं का दूसरे दल में चला जाना समझा जा सकता है, लेकिन लोकतंत्र में पूरी पार्टी चुरा लेने की अनुमति नहीं दी जानी चाहिए। ठाकरे ने कहा, हमने चुनाव से पहले कुछ विधायकों को एक दल से दूसरे दल में जाते हुए देखा है, लेकिन एक पूरी पार्टी को निगले जाने पर रोक लगनी चाहिए। लोकतंत्र में हर दल को अपनी राय प्रकट करने की अनुमति दी जानी चाहिए, भले ही वे राजनीतिक विरोधी हों।
उन्होंने कहा कि एक वक्त था जब मतपत्रों के माध्यम से नई सरकार बनती थी, लेकिन अब नई सरकार खोखा के माध्यम से बनती है। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा, मध्य प्रदेश में मोदी ने कहा था कि महाराष्ट्र में सत्तर हजार करोड़ रुपए का घोटाला हुआ और उन्होंने इसका ठीकरा राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी पर फोड़ा। कुछ ही दिनों में एनसीपी का एक धड़ा सरकार में शामिल हो गया। अब एनसीपी नेता ने प्रधानमंत्री के साथ अपना फोटो साझा किया। यह किस प्रकार का हिंदुत्व है? ठाकरे ने दावा किया कि केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने अक्टूबर 2019 में मुंबई में उनके आवास मातोश्री में भेंट के दौरान अविभाजित शिवसेना के साथ ढाई ढाई साल तक मुख्यमंत्री का पद साझा करने का वादा किया था। उन्होंने कहा, लेकिन 2019 में विधानसभा चुनाव के बाद उन्होंने अपना वादा कबूल करने से इनकार कर दिया। फलस्वरूप मैंने एनसीपी और कांग्रेस के साथ हाथ मिला लिया। हम आपको याद दिला दें कि जहां ठाकरे की रैली हुई वह इलाका दिग्रास शिवसेना विधायक और राज्य के मंत्री संजय राठौड़ का गढ़ है। राठौड़ मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के खेमे में चले गए हैं। उद्धव ठाकरे ने कहा कि अगर बीजेपी ने मुख्यमंत्री पद के बंटवारे पर 2019 के विधानसभा चुनाव से पहले लिए गए फैसले का सम्मान किया होता तो बीजेपी कार्यकर्ताओं को अब दूसरे दलों के लिए कालीन नहीं बिछानी पड़ती। यवतमाल में एक संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए ठाकरे ने बीजेपी पर जोरदार निशाने साधे। महाराष्ट्र में अजीत पवार और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के कुछ अन्य विधायकों के पार्टी से बगावत करने तथा एकनाथ शिंदे के नेतृत्व वाली सरकार में शामिल होने के एक सप्ताह बाद ठाकरे ने कहा कि वह यह देखने का इंतजार कर रहे हैं कि बीजेपी अपनी नई टोली को कैसे संभालती है। उन्होंने यह भी कहा कि वह विदर्भ के अपने दौरे पर किसानों से जुड़े मुद्दे उठाएंगे। दूसरी ओर बीजेपी ने उद्धव के इस दौरे पर निशाना साधते हुए कहा है कि जो व्यक्ति केवल दो बार मंत्रालय यानी सचिवालय गया हो वह विदर्भ का दौरा कर रहा है। इस पर ठाकरे ने कहा कि बीजेपी कुछ कहने के लायक नहीं है। उन्होंने कहा, बीजेपी को दूसरों पर आरोप लगाने बंद करने चाहिए और जिन्हें उसने लिया है उन्हें संभालना चाहिए। उन्होंने कहा, मुझे नहीं लगता कि बीजेपी इस बारे में कुछ कहने के लायक है। उसके पास हमें उपदेश देने का कोई अधिकार नहीं है। मैं सिर्फ यह देखने का इंतजार कर रहा हूं कि बीजेपी अपनी नई टोली को कैसे संभालती है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।